सकते हैं ये है Scientific Box, जो कि फ्रेम वाला बॉक्स होता है। इसको हम इंग्लिश में Scientific Box कहते हैं। साइंटिफिक तरीके से जो है अब आज के बाद जो है थोड़ी बहुत कोशिश करूँगा मैं वीडियो लाने की कि हम फ्रेम वाले बॉक्स पे जो है कैसे मधुमक्खियों को पाल सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो है ऊपर वाला ये ढक्कन है और इसको मैं अभी खोलूँगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये ढक्कन जो है मैंने इससे अलग कर दिया है।
दोस्तों
देख सकते हैं ये सुपर है, सुपर के नीचे जो है ये वाला जोड़ जो है यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है। अब इस जोड़ से क्या होगा कि कभी लग जाता है बक्स को, अगर धक्का लग गया तो ये बक्स जो है ऊपर से सुपर इसमें बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, क्योंकि इसमें देख सकते हैं साइड पे जो है मैंने छोटे-छोटे ये लकड़ी के पीसेस लगाए हुए हैं, तो ये सुपर जो है बिल्कुल फिट आता है इसके अंदर।
कहीं धक्का
ये देख सकते हैं ये है सुपर, और इसको मैं अभी अलग करूँगा। ब्रूड चैम्बर में हमने फ्रेम का साइज़ क्या रखना है, बॉक्स का साइज़ कितना रखना है, इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ आप दोस्तों को बताऊंगा, और कितना स्पेस होना चाहिए ये सब मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है बक्स जिसमें मधुमक्खी सिर्फ और सिर्फ ब्रूड को तैयार करेगी, अपने बच्चे बनाएगी। ये है सुपर। सुपर में क्या होता है कि मधुमक्खी जो है ऊपर ब्रूड वगैरह नहीं बनाती है, इसमें खाली जो है शहद बनेगा, हनी बनेगा, हनी स्टोर होगा, और इसमें भी हनी थोड़ा बहुत स्टोर होगा, और बाकी जो है इसमें खाली ब्रूड बनेगा। इससे जो है हम सिर्फ मधुमक्खी के लिए जितना भी शहद होगा वो रख सकते हैं, या फिर थोड़ा बहुत इससे भी हार्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो आ, सुपर है ये सिर्फ और सिर्फ अपने लिए है। जितना भी इसमें आ, हनी बनेगा, जितना भी इसमें हनी बनेगा तो वो जो है वो हम खुद ले सकते हैं। और ये जो ब्रूड चैम्बर है इसमें भी अगर ज़्यादा हनी हुआ तो थोड़ा बहुत हम इसमें मधुमक्खी के लिए रख सकते हैं, बाकी जो है वो हम खुद निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
धूप
में जो है कुछ भी पता नहीं लग रहा था, तो अभी जो है मैंने बक्स को छाँव में लाया है, और यहाँ पे जो है मैं अभी प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि बक्स का साइज़ जो है हमने कैसा तेरह बाई तेरह का जो है ये बक्स का साइज़ है, लेकिन अंदर वाला जो साइज़ है यहाँ से वहाँ तक तेरह, यहाँ से वहाँ तक तेरह, चारों साइड में तेरह बाई तेरह का बक्स है। तो इसमें जो है हमने फ्रेम का बीच वाला ये वाला जो स्पेस होता है इसको आठ एम एम का रखना है। बच गया ढक्कन, इसको हमने आठ एम एम का स्पेस बीच वाला रखना है। आठ एम एम का कैसे रहेगा ये देख सकते हैं दोस्तों, ये फ्रेम है, ये देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों ये सुपर है। तो मैं ब्रूड चैम्बर दिखाऊंगा आपको। दोस्तों देख सकते हैं ये है ब्रूड चैम्बर, और इसमें आठ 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 एम एम का जो है स्पेस, इसमें तेरह बाई तेरह में जो है पूरे दस फ्रेम आते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने क्या सिस्टम बनाया है, फिक्स जो है मैंने इसको नहीं रखा। वैसे अगर देख सकते हैं आप दोस्त, मैंने साइड पे जो है छोटे छोटे लकड़ी के पीस यहाँ से रखे हैं ताकि बक्स को धक्का वगैरह जिस टाइम लगेगा तो मधुमक्खी जो है बक्स जो है एक जगह रहेगा, और जब हमने सफाई करनी होगी तो तब बक्स को दूसरी साइड रख के इसको हम इजीली साफ़ कर सकते हैं दो मिनट के लिए। और उसके बाद हमने बक्स को उठा के इसके ऊपर रख देना है, और देख सकते हैं ये इसके अंदर जो है आराम से फिट आ जाता है। और इस तरह से देख सकते हैं चारों साइड से ये बक्स गिरेगा नहीं।
यहाँ इस तरह से हमने इसको रखना है। इसके बाद इसका जो स्पेस देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से ये वाला जो स्पेस है, इसका स्पेस सिर्फ और सिर्फ आठ एम एम का होना चाहिए। तो ये एक फ्रेम है दोस्तों, ये देख सकते हैं। अभी इसमें मैंने वायर वगैरह नहीं लगाए हैं। यहाँ से हमने जो है ये वाला होल करना है बराबर सेंटर टू सेंटर में। इससे क्या होगा कि इसमें हम वैक्स शीट को लगाएंगे और उसके बाद तार का ये फ़ायदा होता है कि तार के ऊपर जो है छते चिपक जाते हैं। जब हम एक्सट्रैक्टर में इस फ्रेम को डालते हैं हनी निकालने के लिए, तो तब जो है ये बहुत तेज़ी से एक्सट्रैक्टर जो है घूमता है, तो फ्रेम अंदर से जो है बहुत तेज़ी से घूमता है। उस टाइम क्या होता है, फ्रेम फ्रेम पे जो छाता लगा होता है वो कटता नहीं है। एक रीज़न ये है। और ये देख सकते हैं इसमें कितना स्पेस है बीच में, ये देख सकते हैं ये बराबर जो है आठ एम एम का गैप यहाँ से रहता है। आठ एम एम में अब क्या फ़ायदा होता है, यहाँ से देख सकते हैं। ये वाला जो है ऊपर वाला टॉप बार जिसे हम कहते हैं, ये टॉप बार जो है ये बनता है बाईस एम एम का। यहाँ से और यहाँ तक एक ही साइज़ का इस तरह से हमने बाईस एम एम का रखना होता है इस वाले को, और इसको हमने रखना होता है यहाँ से यहाँ तक तीस एम एम का। इसमें अब क्या होता है, जब हम यहाँ से कट लगा के इसको जोड़ देंगे किल वगैरह के साथ, तो उसके बाद ये जो है चार एम एम यहाँ से यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, चार एम एम इस साइड से रहता है और चार एम एम ये यहाँ से बाहर रहता है। ये आ गया बाईस एम एम का, चार एम एम रहेगा यहाँ से और चार एम एम रहेगा यहाँ से। तो दूसरा फ्रेम देख सकते हैं, इसमें भी चार एम एम रहेगा यहाँ से और चार एम एम रहेगा यहाँ से, हो गया आठ एम एम। दो साइड से दो जब फ्रेम आपस में जुड़ जाते हैं इस तरह से चार चार आठ एम एम, तो बीच का स्पेस जो है आठ एम एम बन जाता है। इसी तरह से जो है हर फ्रेम का साइज़ हमने ऊपर से ये बाईस एम एम का और ये तीस एम एम का रखना है। तीस एम एम का इसलिए कि चार चार एम एम जो है इसमें ऑटोमेटिक जो है दो साइड से चार चार एम एम बाहर निकल जाएगा और इसमें जो है मधुमक्खी जो है आराम से छतें बना लेगी। और यहाँ से यहाँ तक जो है हमने इसका साइज़ सिर्फ तीस एम एम रखना है। फिर बीच से हमने थोड़ा सा कट लगाना है, जैसे कि मैंने नीचे तक रहा रखा है यहाँ तक, क्योंकि इसमें ऊपर से ज़्यादातर हनी स्टोर होगा और यहाँ आधे से नीचे जो है मैंने इसको कम किया है। कम इसलिए किया है कि निचले वाले हिस्से में सिर्फ और सिर्फ जो है यहाँ से नीचे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से नीचे बिल्कुल मैंने इसको कम स्पेस रखी, इसको काट के कम किया है ताकि इसमें जो है ब्रूड बने और ऊपर जो है स्टोरेज रहे शहद की, इसलिए जो है इसको थोड़ा सा बड़ा रखते हैं। और इससे क्या फ़ायदा होता है, अगर हम 22 एम एम से थोड़ा सा भी ये स्पेस ज़्यादा रखते हैं तो इसमें जो है डबल छाते लगते हैं। अगर 22 एम एम हम बराबर रखते हैं और चार चार एम एम साइड पे जो है हम बराबर रखते हैं, इसमें डबल छाता कभी नहीं लगेगा। अभी मैं आप दोस्तों को प्रैक्टिकल यहाँ दिखाता हूँ। ये मेरा दूसरा मधुमक्खी का बक्स है। इस बक्स में मैंने लगभग ए, दो महीने या डेढ़ महीने की बात है तो उससे पहले जो है इसमें मैंने विंटर पैकिंग की थी, आज मैं वो भी हटाऊँगा। तो बहुत सारे जो बिगिनर हैं उन्होंने कहा था कि होम से जो है मधुमक्खी मर जाती है, ये होता है वो होता है, इसमें कुछ भी नहीं होता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है मधुमक्खी। जब भी आप अपने बॉक्सेस में मधुमक्खी को ढक्कन, अभी सुबह का टाइम है तो मधुमक्खी के ज़्यादा चांस बनते हैं काटने के। तो जब भी आप मधुमक्खी मधुमक्खी के ढक्कन हिलाएं तो बहुत ही प्यार से उनको थोड़ा सा रेस्ट दें एक दो मिनट, क्योंकि मधुमक्खी से क्या होता है, एग्रेसिव नहीं होती। ये देख सकते हैं मैंने जो फोम के टुकड़े डाले हुए थे ये बिल्कुल वैसे के वैसे हैं जैसे मैंने इनको यहाँ पे डाला था। तो दोस्तों देख सकते हैं ये दूसरी साइड का फोम जो है, जिस दिन मैंने इनको इसमें डाला था उसके बाद जो है मैं आज ही खोल रहा हूँ। अभी चेक करते हैं कि क्या इन्होंने फोम को थोड़ा बहुत काटा है या नहीं, क्योंकि गर्मी तो यहाँ पे हमारे एरिया में जो है आ चुकी है और अब जो है विंटर पैकिंग की कोई भी ज़रूरत नहीं है। किसी किसी जगह पे पहाड़ी एरिया में जो है अभी तक बर्फ़ है तो वहाँ आप विंटर पैकिंग को बिल्कुल ना हटाएं और मधुमक्खी की स्टोरेज जो है बनाए रखें। तो दोस्तों ये देख सकते हैं फोम जो है, फोम के ऊपर जो है मधुमक्खी ने थोड़ा हल्का फुल्का जो है वैक्स लगा लिया है और इससे क्या होता है, फोम को अगर आप बर्फ़ में डालेंगे उसके ऊपर बैठ जाएंगे तो आपको बिल्कुल भी ठंड का ठंड जो है महसूस बिल्कुल भी नहीं होगी। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, आज जो है इनको मैं यहाँ पे झाड़ देता हूँ ताकि मधुमक्खी जो है एंट्रेंस से वापस आ जाए। और ये देख सकते हैं आज मैं अच्छे तरीके से दिखाऊंगा। और दोस्तों जिस दिन मैंने इस बॉक्स को पैकिंग दी उसके बाद जो है मैंने आज ही इस बॉक्स को खोला है। अभी मैं जो है एक साइड से पूरे फ्रेम को कर लेता हूँ। दोस्तों इसमें स्टोरेज जो है बहुत अच्छी है। अब मैं क्या कह रहा था दोस्तों, ये देख सकते हैं ये है आठ एम एम की स्पेस इन दो फ्रेम के अंदर। आठ एम एम की स्पेस में क्या होता है अभी मैं आप दोस्तों को प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। ये आठ एम एम है, ठीक है, सेम वैसे ही यहाँ पे भी आठ आठ एम एम की जो है स्पेस है। इसमें क्या होता है, अब डबल छाता जो है मधुमक्खी नहीं लगा सकती हैं। मैं एक फ्रेम को अभी थोड़ा सा बाहर निकालता हूँ, सुबह का टाइम है। आप हमेशा जो है बारह बजे के बाद अपने बॉक्सेस को खोलें ताकि मधुमक्खी जो है डिस्टर्ब ना हो। माशाल्लाह दोस्तों देख सकते हैं ये एंड वाला फ्रेम है और ये देख सकते हैं कितना तगड़ा जो है इसमें ब्रूड चल रहा है। यहाँ से पूरे एरिया के अंदर जो है सील ब्रूड है। और यहाँ देख सकते हैं एक हल्का सा मैं दिखाने की कोशिश करूँ, ये एक ड्रोन सेल है इस जगह पे, यानी कि थोड़े ही दस या पंद्रह दिन के बाद जो है ये डिवीज़न करने लगेंगी। लेकिन इसमें ये फ़ायदा होता है, ये ऊपर वाला जो है बाईस एम एम का है, इसमें ज़्यादा स्पेस ना होने की वजह से जो है मधुमक्खी डबल छत्ता नहीं लगा सकती हैं। तो मधुमक्खी जो है धीरे धीरे सुबह का टाइम है एग्रेसिव हो रही है और मैं जो है फ्रेम को बिल्कुल भी झटका नहीं दूंगा, क्योंकि इससे क्या होगा मधुमक्खी बहुत ज़्यादा काटेगी। धीरे धीरे से मैं इसकी फ्रेम निकालूंगा और थोड़ा सा साइड पे करूंगा। अभी मैंने दूसरे नंबर का जो ये फ्रेम है ये देख सकते हैं, माशाल्लाह दो, दोस्तों देख सकते हैं हर एक फ्रेम में सील्ड ब्रूड है। और देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से जो है ये ड्रोन सेल होते हैं। पास से दिखाने की कोशिश करूँगा दोस्तों, ये देख सकते हैं, इनको कहते हैं ड्रोन सेल। तो ये देख सकते हैं यहाँ से ये ड्रोन का सेल है और इस तरह से देख सकते हैं फुल ब्रूड चल रहा है इसमें, बिल्कुल भी कोई भी ऐसी जगह नहीं है जो कि खाली है। फुल ब्रूड प्लस इसमें ऊपर से देख सकते हैं यहाँ से ये शहद है, शहद की स्टोरेज बिल्कुल कम है इसमें। और नीचे देख सकते हैं क्यों है कम शहद की स्टोरेज, अब यहाँ से दिखाता हूँ मैं दोस्तों। यहाँ से लेके यहाँ तक ये तीस एम एम का फ्रेम जो है, साइड बार जो है तीस एम एम का है, चार एम एम यहाँ से और चार एम एम यहाँ दूसरी साइड से है। तो यहाँ से यहाँ तक देख सकते हैं स्टोरेज जो है हनी की है। यहाँ से नीचे जो है लगभग मेरे हिसाब से अब क्लियर याद नहीं है मुझे, या तो ये सोलह एम एम का है या अठारह एम एम का है। ये वाला बोर्ड जो है साइड पे, ये वाला लकड़ी का पीस जो है इसमें खाली ब्रूड बनता है। तो देख सकते हैं इसमें स्टोरेज जो है यहाँ से लेके दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें खाली हनी की स्टोरेज होती है। और जहाँ तक आप इसको फ्रेम को मोटा रखेंगे नीचे के लिए अट्ठाईस एम एम कट अगर आप नहीं लगाते तो वहाँ तक तो खाली शहद बनेगा और उसके नीचे खाली ब्रूड बनेगा। और इससे क्या फ़ायदा होता है, ये जो है बाईस एम एम का है ऊपर से, इसमें डबल छाता लगने का बिल्कुल भी खतरा नहीं रहता है। वरना क्या होता है दोस्तों, अगर बाईस एम एम से ज़्यादा जो मोटा फ्रेम होता है, जैसे कि मेलीफेरा का एक इंच लगभग पच्चीस एम एम का होता है, तो वो अगर हम सराना के ऊपर यूज़ करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम आ जाती है। मान के चलें इसमें थोड़ा सा भी गैप रहता है तो मधुमक्खी जो है बीच में से डबल छाते बनाने लगती है। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से अगर हम ज़्यादा गैप रखते हैं तो मधुमक्खी जो है डबल छाता लगाएगी। आठ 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 एम एम का गैप रखेंगे, एक ही छाता लगेगा। दोस्तों इस तरह से जो है आ, इसको मैंने सेट कर दिया है। तो इसको क्या करना है, अब ब्रूड निकलने वाला है तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं एक एंड वाला फ्रेम दिखाता हूँ। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, इसके ऊपर मधुमक्खी ने जो है काम करना स्टार्ट कर दिया है। इसके ऊपर जो है शहद ही शहद, ब्रूड भी बहुत अच्छा चल रहा है। एक्स्ट्रा फ्रेम यानी कि स्प्रिंग सीज़न में हमेशा आप एक्स्ट्रा फ्रेम दिया करें। इस फ्रेम को जो है हमने अच्छे तरीके से टाइट करके रखना होता है। अब इसके बाद दोस्तों फोम का काम जो है ख़त्म हो गया है। इसके बाद बोरी का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों बोरी का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि जब ज़्यादा टेम्परेचर मधुमक्खी जो है अपने बक्स के अंदर बना लेती हैं तब क्या होता है, ये फ़ायदा होता है कि बोरी जो है जितनी भी भाप बनती है बक्स के अंदर, तो इसमें ये पानी जो है ऊपर जज़ब हो जाता है और नीचे जो रेत होती है, रेत का ये काम होता है कि वैक्स मोथ के अंडे जो हैं उसमें ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। तो अभी जो है प्रैक्टिकल दिखाया मैंने कि छते जो है डबल नहीं लगते हैं। इस तरह से अगर गैप को जो है आठ एम एम का रखा जाए और ये साइड वाला जो गैप होता है इसको भी आपने आठ एम एम, मतलब एक जो पेंसिल होती है ना छोटे बच्चों को जो दी जाती है, आपने इसके अंदर वो पेंसिल डालनी है।
मतलब पेंसिल के जितना गैप होना चाहिए। यहाँ से भी देख सकते हैं मैंने हर साइड से पेंसिल के जितना गैप रखा है। जिस बंदे को एम mm का पता ना लगे कि आठ एम mm का स्पेस कितना होता है तो बीच में एक पेंसिल रखे, उस हिसाब से बनाए। तो इस तरह से जो है डबल छतें नहीं लगते हैं और मधुमक्खी जो बहुत अच्छा ग्रोथ करने लगती हैं। जैसे कि यहाँ पे दिखाया मैंने यहाँ से यहाँ तक जो है मधुमक्खी शहद बनाएगी और इससे नीचे जो है सारा ब्रूड बनेगा क्योंकि ये वाला जो लकड़ी का पीस है ये अट्ठारह एम mm का है लगभग मेरे हिसाब से। ये वाला नीचे से तो हर एक का साइज़ मैंने ऐसे ही रखा हुआ है। और जो नीचे वाला ये वाला स्पेस होता है बॉक्स के नीचे का ये वाला स्पेस भी एक पेंसिल का रखा है ताकि मधुमक्खी जो है अंदर बाहर ईजिली चल सके और फ्रेम के ऊपर भी चढ़ सके। अब बात आती है दोस्तों सुपर के ऊपर। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, मैं सुपर में भी दिखाऊंगा आप दोस्तों को। तो दोस्तों ये है ऊपर वाला सुपर। तो इसमें देख सकते हैं यहाँ नीचे से हमने ध्यान देना कि इसमें कितना स्पेस होना चाहिए। तो दोस्तों देखिए मैं यहाँ सेंटर से दिखाता हूँ, दो तीन फ्रेम निकाल के। फ्रेम का साइड जो है सुपर में छोटा आता है, इसमें आप वैक्स शीट लगा के फुल वैक्स शीट या हाफ वैक्स शीट या स्टार्टिंग स्ट्रिप जो होता है आप नीचे से भी लगा सकते हैं, क्योंकि मधुमक्खी जो है ज़्यादातर नीचे से ऊपर चढ़ना बहुत पसंद करती है। अभी मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि करना क्या है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ जो नीचे वाला स्पेस होता है, ये वाला स्पेस ये बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक पेंसिल का यानी कि एक मधुमक्खी का गैप रखना है हमने। यहाँ से देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा गैप है, अगर ज़्यादा रखेंगे तो बहुत सारी दिक्कत आती है। इससे क्या होता है, जब नीचे के दस फ्रेम फुल हो जाते हैं तो बीज ने ऊपर चढ़ना होता है, तब क्या करना है हमें स्टार्टिंग स्ट्रिप यहाँ से यहाँ से देना है। कुछ में जो है फुल भी दे सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग स्ट्रिप जो है नीचे से अगर आप देंगे तो मधुमक्खी बहुत जल्दी ग्रोथ करने लगती है।
इस तरह से।
जो है आप वैक्स शीट को फ्रेम के अंदर लगा सकते हैं। ये दूसरी सुपर का फ्रेम है, इसमें ये फिट नहीं बैठेगा, ये देख सकते हैं छोटा सा भी है। तो अभी मेरे पास ये बना हुआ था पिछले साल का। तो इस तरह से आपने जो है सुपर वाले फ्रेम के अंदर, जैसे ये ऊपर वाला फ्रेम है, इसमें आपने स्टार्टिंग स्ट्रिप को स्टार्टिंग स्ट्रिप भी दे सकते हैं, लेकिन वो फिर आपको देना पड़ेगा नीचे से, वरना जो है मधुमक्खी आपके सुपर में नहीं आएगी और डिवीजन करके जो है मधुमक्खी का झुंड भाग जाएगा। इस तरह से जो है आप अगर फुल शीट देते हैं, जैसे कि मैंने इस फ्रेम में दिखाया है, तो आपकी मधुमक्खी जो है काफ़ी हद तक जो है रुक जाएगी और इसमें जो है काम करना स्टार्ट कर करेगी। तो इस तरह से अगर दोस्तों आप दोस्तों को ये वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करें और आने वाले वीडियोज़ में जो है मैं इंशाल्लाह आप दोस्तों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। लेकिन आप दोस्तों ने थोड़ा सा सपोर्ट करना है, क्योंकि मुझे भी कम से कम लगेगा कि जो है बी कीपिंग में जो है कोई ना कोई जो है सीख रहा है, तब जाके मुझे भी वीडियो बनाने में जो है बहुत मज़ा आएगा, वरना जो है मुझे भी वीडियो बनाने में दिल नहीं करता है। काफ़ी टाइम के बाद जो है आज मैंने वीडियो बनाया है। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।